कुट्टे को राजा बनाया जैपुर में हुजूर विराजमान थे एक दिन काशी के राजा श्री चर्णों में हाजर हुए उन्होंने अपने लिए संतान होने का आशिरवार मांगा महराज श्री के यहां दो कुट्टे मैं तू और चेतू कब से पलते थे जो उस समय हुजूर के चर्णों के निकठी बैठे हुए थे महराज ने राजा का निवेदन सुनकर अपने कुट्टे मैं तू से पहले पूछा क्यो रे तू राजा बनेगा जा जा वहां माल मिलेगा खाने को और यहां फकीर की भीग की रोटी खाने से जान चूटेगी कुट्टे ने बैठे बैठे नकरात्मक धंग से सिर हिला दिया तब हुजूर ने दूसरी तरफ चेतू से पूछा क्यों चेतू तू राजा बनेगा उसने खड़े होकर पूछी लाई हुजूर बोले वाह भाई वाह राजा बनने का मन बन गया ठीक है ठीक है महराज प्रसंग बदलते हुए राजा से बोले राजन विश्वनात की नगरी में रहकर किस बात की चिंता करते हो जाओ शियो का नाम लो कुल मनोरत पूरा होगा कालकरम से राजा को पुत्र रतन की प्राप्ति हुई जिसका नाम करण श्री महराज ने ही किया चेट सिंग जो राजकुल में बड़े ही धर्मात्मा और नेक नियत राजा हुई